Hello and welcome to my YouTube channel, and today we are talking about anger proverbs and how to deal with anger with brain. मतलब आप अपने anger को, अपने गुस्से को शांत कैसे कर सकते हैं, उसकी प्रोवर्ब हम देखेंगे। तो अब यह है, this is a part 3 of proverb and we are let started with a proverb. A soft answer turn away wrath. नरम उत्तर क्रोध को दूर कर देता है। Meaning is responding to anger और aggression with kindness and calmness can diffuse a tense situation. For example, instead of the yelling back at the customer, the customer service representative gave a soft answer which turned away wrath. कहने का मतलब ये है कि अगर आप सामने वाला क्रोध में और उसको आप नरम से, मतलब शांति से अगर उसको आंसर देते हैं तो उसका जो क्रोध होता है वो शांत हो जाता है। तो आज हम बात करेंगे कि मतलब anger को कैसे शांत करके हम जो है दूसरों के साथ डील कर सकते हैं अगर आप गुस्से में भी हैं तो नरम उत्तर जो होता है वो उसको दूर कर देगा। कहने का मतलब ये है। Next proverb is speak when you are anger, speak when you are angry and you will make the best speech you ever regret. जब आप गुस्से में हो तब बोलें और आप सबसे अच्छा भाषण देंगे जिससे आपको कभी पछताना पड़ेगा। आपको अगर आप गुस्से में हैं तो आप ऐसी चीज़ें नहीं बोलें जिससे सामने आपको कभी पछताना पड़े। कहने का मतलब ये है कि warning against saying hurtful things in the heat of anger. क्रोध की अग्नि में आप सामने वाले को हर्ट नहीं करें, as they may be lead to lasting regret. For example, he lashed out at his friend during an argument. मतलब उस आर्ग्यूमेंट में अपने उसने दोस्त को बहुत सुनाया, उसके ऊपर बहुत गुस्सा हुआ तो खरी खोटी सुना दी। And later he realized that he had spoken when he was angry, making the best speech <clears throat> he had ever regret. बाद में उसको पछताना पड़ा। Next proverb is An angry man open his mouth and shut his eye. यानी कि जब कोई व्यक्ति क्रोध में होता है तो वो अपना केवल मुंह खोलता है लेकिन उसकी आंखें बंद होती हैं। That meaning is कि when someone is angry they may speak without thinking, यानी बिना सोचे समझे वह मुंह में जो होता है वो बोल देता है, leading to further trouble और misunderstanding. For example, he was so furious that he started yelling at his partner without considering the consequences. So an angry man opens his mouth with shut his eye. कहने का मतलब उसने अपने बिना सोचे समझे अपने पार्टनर के साथ जो है उसको उल्टा सीधा बोल दिया, क्योंकि वो गुस्से में था तो उसने सामने वाले की फीलिंग्स को नहीं समझा। Next proverb is he who angers you conquer you. He who angers you conquer you. जो तुम्हें क्रोधित करता है वह तुम्हें जीत लेता है। कहने का मतलब ये है कि जो आपको गुस्सा दिला रहा है ना, आप किसी ने आपको कुछ बोल दिया और आपको गुस्सा आ गया तो आप हार गए, वो ऑटोमेटिकली जीत गया। Allowing someone's else anger to provoke you gives them power over your emotions and action. मतलब जब आप गुस्से में तो आपने ऑटोमेटिकली जो है अपना इमोशंस एंड कंट्रोल जो है वो खो दिया, इसका मतलब सामने वाला ऑटोमेटिकली जीत गया। How to use in example for let's see. Instead of reacting to the provocation, she remained calm, understanding that he who angers you conquer you. मतलब उसने उसको गुस्सा दिलाने की कोशिश करी लेकिन वह शांत रही, है ना, उसने कोई उसके ऊपर रिएक्शन नहीं दिया। तो जब भी आपको कोई गुस्सा दिलाए तो आप रिएक्ट नहीं करें, वहाँ से थोड़ा सा दूर हो जाएं। आगे हम इस पर बात करेंगे कि how to deal with anger. Next proverb is anger is a short madness. ठीक है, ये एक छोटा anger जो होता है वो छोटा सा पागलपन होता है। आप गुस्से में कुछ भी कर जाते हैं, इंस्टेंट होता है, जो भी होता है वो इंस्टेंट होता है। तो describing the irrational and destructive nature of instant anger. ठीक है, इस छोटे से anger के अंदर भी आप जो है वो बहुत ज़्यादा नुकसान कर लेते हैं।
दूसरों का तो करते हैं, साथ में सबसे ज़्यादा अपना नुकसान करते हैं। वो बाद में इस चीज़ का आपको रियलाइज़ भी होता है। तो for example, he broke a valuable items in a fit of anger. मतलब जब वो गुस्से में था तो उसने अपना किसी महत्वपूर्ण या बहुत ही अच्छी चीज़ को उसने तोड़ दिया। Let regret his action, बाद में उसको उसके पछतावा हुआ। एज he acknowledge that, उसको ये प्रोवर्ब याद आई कि anger is a short madness, कि anger भी एक छोटा सा पागलपन है। तो आप कभी आपको गुस्सा आए तो प्लीज़ उस सिचुएशन से आप बाहर निकल जाएं और सोचने की कोशिश करें कि how to deal with anger. Next proverb is the best cure is anger, the best cure for anger is delay. गुस्से का सबसे अच्छा इलाज देरी है। मैंने बात अभी आपको बताया था कि जब भी आप ऐसी सिचुएशन में हो तब आप क्या करें, आप उससे निकल जाएं या थोड़ी सी उससे थोड़ा सा कट लें, बोले तो। Suggesting that taking time to cool off before reacting to anger can be lead to better decision and resolution. आप उस स्थिति से थोड़ी देर के लिए निकलें और सोचने की कोशिश करें और डिसीजन लें और उसकी सॉल्यूशन के बारे में सोचें कि उसका सॉल्यूशन क्या है, बजाय आपको रिएक्ट करने के। तो इंस्टेड ऑफ रेस्पॉन्डिंग इमीडिएटली, आपको इमीडिएटली रेस्पॉन्ड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। To the provocations he took a walk to calm down. He took a walk to calm down. अब उसने इधर उधर घूमना शुरू कर दिया। कहने का मतलब ये कि वो he knowing that the best cure for anger is delay. वो उसको ये पता था कि जो anger का जो डिले है वो क्या है, मतलब anger का जो सॉल्यूशन है वो क्या है, डिले है। So next proverb is use your brain before your brawn. अपने बड़बोलेपन से पहले अपने दिमाग का प्रयोग करें। कहने का मतलब use think before you speak. कहने का मतलब ये है advising people to think and strategy before using physical strength और force. <clears throat> For example, instead of trying to force the door open, he used his brain to find the key. ठीक है, तो नेक्स्ट प्रोवर्ब is, मतलब कहने का मतलब ये है कि इसको मैं समझा देता हूँ आपको पहले कि जो जब दरवाज़ा नहीं खुला तो उसने उस दरवाजे को फोर्स करने के बजाय उसको जो है मतलब उसकी चाबी खोजने की कोशिश करी। He find the keys because of he knowing very well कि use your brain before your brawn. मतलब अपने बोलने से पहले या कुछ एक्शन करने के लिए, यानी फिजिकल स्ट्रेंथ और कुछ इस पहले बोलने से पहले आपको सोचना चाहिए। कहने का मतलब ये है। That's meaning is. Now next proverb is a small brain can outwit a large ones. एक छोटा दिमाग बड़े दिमाग को मात दे सकता है। How it possible it meaning is the intelligence and cleverness can overcome physical advantage. For example, despite being physically smaller, she outsmarted her opponent in the chess match. So a small brain can be outwit a large one. मतलब एक बड़े बड़े दिमाग से मतलब है यहाँ पे कि किसी बड़े व्यक्ति को भी एक छोटा दिमाग, छोटा लड़का जो है वो चेस में हरा सकता है <clears throat> because of intelligence and cleverness. मतलब अपनी चतुराई से और अपनी बुद्धिमत्ता से जो है वो मात दे सकता है। So now next proverb is you can't put old heads on young shoulders. आप युवा कंधों पर बूढ़े सिर को नहीं डाल सकते। कहने का मतलब ये है कि experience and wisdom come with age and can not be given to the young. For example, he tried to advise his teenage son, but the boy did not listen. So you can't put old heads on young shoulders. मतलब कहने का मतलब कि आपने अपने बच्चे को जो टीनेज में है उसको एडवाइस करने की कोशिश करी पर उसने सुना तक नहीं। तो आप जो कहने का मतलब ये है कि आप युवा कंधों पर बूढ़े सिर को नहीं डाल सकते। So next proverb is if you have a brain you have a world. यदि आपके पास दिमाग है तो आपके पास एक अपनी एक दुनिया है। For meaning is emphasizing the importance of knowledge and intelligence is expanding one's horizon. For example, he valued the education because he believed that if you have a brain, you have a world. मतलब आपकी एजुकेशन ऐसी है, अपनी एजुकेशन को वैल्यू कीजिए क्योंकि शिक्षित व्यक्ति ही जो है एक समाज का विकास कर सकता है और अगर वो समाज के लिए काम करता है तो उसकी एक अपनी एक दुनिया हो सकती है। यदि आपके पास दिमाग है तो आपके पास अपनी दुनिया है और आप उससे कुछ नया कर सकते हैं। So next proverb is the brain may devise laws for the blood, but a hot temper leaps over a cold decree. मस्तिष्क, यानी कहने का मतलब है कि मस्तिष्क खून के लिए कानून बना सकता है, लेकिन गर्म स्वभाव ठंडे आदेश पर हावी हो जाता है। Meaning is highlighting the influence of emotions and impulse over rational thinking. So in example, despite knowing the rules, he acted on his anger impulsively. The brain may devise laws for the blood, but a hot tempered leaps over a cold decree. यानी कि <clears throat> आपका स्वभाव अगर गर्म है तो ठंडा, मतलब जो आपको कोई आदेश दे रहा है तो उस पर वो ऑटोमेटिकली हावी हो जाएगा। किसी दूसरे के ऊपर इन्फ्लुएंस करना, मतलब highlighting the influence of emotions and impulse over rational thinking. Then now next proverb is brain is better than brawn. मस्तिष्क भूरे रंग से बेहतर है। ठीक है, intelligence and mental abilities are often more valuable than physical strength. कहने का मतलब ये है कि आपका शरीर अगर आपका पावरफुल है तो भी उस पर उसको ओवरकम कर जाएगा क्या, intelligence and mental abilities. For example, in the competitive world of business, having a sharp brain is often more advantageous than sheer physical strength. Brain is better than brawn. Brain is better than brawn. ठीक है, so keep using your brain instead of your physical strength. So now next proverb is <clears throat> an empty brain is evil workshop. ये तो आपको सब पता ही है कि खाली दिमाग शैतान की कार्यशाला है। Meaning is suggesting that the idleness of lack of mental stimulation can be lead to negative thoughts and actions. So in example, during summer break, he encouraged her children to read and learn, keep them busy, because knowing that a proverb, an empty brain is the devil workshop. Now next proverb is A sound mind is in a sound body. एक स्वस्थ दिमाग, एक स्वस्थ शरीर में एक स्वस्थ दिमाग का निवास होता है। Meaning is staying in the importance of both mental and physical well-being. For example, she maintained a healthy lifestyle by exercising regularly and engaging in mental challenges, believing in a sound mind in a sound body. क्योंकि उसको विश्वास है कि एक स्वस्थ शरीर के अंदर स्वस्थ दिमाग का निवास होता है, इसलिए वो डेली रेगुलरली एक्सरसाइज करता है और अपने अपने बॉडी को जो है वो हेल्दी रखने की कोशिश करता है। कोशिश करती हैं। Now next proverb is the brain is wider than the sky. मस्तिष्क आकाश से भी व्यापक है। Highlighting the limitless potential of human intelligence and imaginations. For example, when he gazed at the star, he felt then the brain is wider than the sky. There will be no boundaries to what he could conceive. तो आपको तो पता ही है कि मस्तिष्क आकाश से भी अधिक व्यापक है। Brain is wider than the sky. So इसी वजह से हम जो है चांद पर भी पहुंच गए। That is impossible thing, next to impossible. पर हमने अपना ब्रेन का यूज़ किया, उसको और काम पे लगाया, तो हम <clears throat> जो है अपनी पृथ्वी से भी बाहर निकल गए। ठीक है। Now next proverb is the brain works better when it's connected to the heart. जब आपका मस्तिष्क जो है वो बेहतर काम करता है जब वह अपने हार्ट से जुड़ा होता है। कहने का मतलब ये होता है ना कि दिल से जो डिसीजन लिए जाते हैं वो बेटर होते हैं, because better होते हैं क्योंकि उन्होंने दिमाग से काम नहीं किया। Emphasizing the importance of empathy and emotions intelligence in decision making. ये एक प्रभावशाली जो है वो डिसीजन मेकिंग होती है, क्योंकि आपने जो है वो डिसीजन लिया वो ब्रेन से नहीं लिया, वो हार्ट से लिया है। For example, as a leader she knew that the brain works better when it connected to the heart. She considered the feelings and well-being of her team members. Now the next proverb is once bitten twice shy. एक बार काटा हुआ दोबारा चौकन्ना हो जाता है।
कहने का मतलब ये है कि अगर आपको <clears throat> after a negative experience, है ना, आपको किसी चीज़ का नेगेटिव एक्सपीरियंस हो गया है तो आप उस सिचुएशन पे काफ़ी सतर्क हो जाएंगे। More cautious to avoid the similar situation. Peoples tends to be more cautious to avoid a similar situation. दोबारा जो है उस काम को आप नहीं करेंगे। She had invested in the risky business before he lost money, so she was hesitant to invest again. She know that once bitten twice shy. So we are going to study next proverb. Lightning never strike twice in the same palace. बिजली कभी एक स्थान पर दो बार नहीं गिरती। कहने का मतलब कि unlike events और disasters are unlikely to happen again in the exact same way. For example, after surviving a car accident, he believed that lightning never strike twice in the same palace and continued driving without fear. कहने का मतलब ये अगर किसी ने कार चलाई और उसका एक्सीडेंट हो गया तो वो ये सोच के कभी नहीं बैठे कि जो है वो दोबारा कार नहीं चला सकता। वो दोबारा कार चला सकता है क्योंकि he know very well proverbs lightning never strike twice in the same palace. And so now next proverb is you can't have a cake and eat it twice. आप अपना केक लेकर उसे दोबारा नहीं खा सकते। You can't consume and और enjoy something and still possess it for future use. For example, he wanted to sell his antique car, but also he drives occasionally. His friend reminded him the proverb, you can't have your cake and it is twice. कहने का मतलब ये है कि उसके पास अपनी कार थी, लेकिन उसने वो उसे कभी कभी एंटी कार थी, पुरानी कार थी, लेकिन वो उसे कभी कभी चलाता था। Anger and haste hinder good counsel. क्रोध और जल्दबाजी अच्छी सलाह में बाधा डालते हैं। Implying that making decision in anger and without careful consideration can lead to poor choice. For example, he regretted sending that angry email without thinking it through because he never know anger and haste hinder good counsel. कहने का मतलब यह है कि उसने गुस्से में जो है वो उसने ईमेल कर दिया है ना, लेकिन उसको बाद में रियलाइज़ हुआ कि इसे ऐसा नहीं करना चाहिए था। Next proverb is Okay friends, that's the end of the slides. So thank you so much for watching. Friends, please subscribe my YouTube channel, like this video. Till then, bye bye.